नमस्कार आप देख रहे हैं स्टेट नीज और मैं हूँ आपके साथ कृतिका ठाकोर और अबरुक करते प्रमुक खबरों की ओर लोग सबाद चुनाव 2019 के लिए कॉंग्रेस ने अपने उम्मिद्वारों के नामों की चौती सूची जारी कर दी है पार्टी ने अपनी चौती सूची में शशी थरूर समय कई दिगजों को शामिल किया है इस नई सूची के तहट पार्टी के वरिष नेता और पूर मंतरी शशी थरूर को तिरुवन पूरम से चुनाव मैदान में उतारा गया है वहीं अरुनाचल प्रदेश के पूर मुख्य मंतरी नभम टुकी को अरुनाचल प्रदेश पच्चिम से टिकेट दिया गया है जा कॉंग्रेस ने चौती सूची में कुल 27 उम्मीद्वारों के नामों की गोशना की है इनमें साथ नाम उतार प्रदेश से दो नाम अरुनाचल प्रदेश से और पांच नाम 36 गर से तो वहीं 12 नाम केरल से और एक नाम अंडवान निकोबार से है पार्टी ने यूपी के कैरान से हरेंद्र मलिक जबकी विश्नौर से इंद्रा भाटी और मेरट से ओम प्रकाश शर्मा को टेकिट दिया है बीजेपी केंद्री चुनाव समीती की बैठक खत्म हो गई है इस बैठक में बिहार, उत्राखन, असम, अरुनाचल प्रदेश, मनीपुरम, त्रिवपरा, केरल, आंद्र प्रदेश, तेलंगना, महराष्ट, जमो कश्मीर और अंडवा, निकोबार के लिए कैंडिरेक्स के नाम पर चर्चा की गई बताया जा रहा है कि बीजेपी ने केंडरी मंत्री गिरीराज सिंग को बिहार के बैगुल सराय से अपना उम्मीदवार बनाया है महीं बिहार के बीजेपी प्रदेश अद्याक्ष नित्यानंद राय को उजियारपूर से टिकेट दिया गया हाला कि अभी तक बीजेपी ने इसकी अधिकारिक गोशना नहीं की है उत्राखंट दौरे पर पहुँचे राहूल गांदी ने देहरादून के परेड मैदान में जनसवा को संबोधित करते हुए कहा कि उत्राखंट का देश की सुरक्षा में जो योगदान है उसका दिल से धन्यवाद करता हूँ देश रक्षा के लिए यहां के जवान हमेशा आगे रहे हैं और उन्होंने पुलवामा हमले को लेकर भी केंदर की बीजेपी सरकार पर निशाना सादा उन्होंने कहा कि आतंकी हमले के बाद हम बीजेपी सरकार के साथ खड़े थे लेकिन मोधी कॉर्बरेट की शूटिंग में बीजी रहे इतना ही नहीं इस दोरान राहुल ने मन्स से चौकिदार चोरहे के नारे भी लगाए रहुल के संबोधन से पहले बीजेपी साथ बीजी खंडूरी के बेटे मनीश खंडूरी ने कॉंगरेस का दामन थामा जिनने रहुल गांधी ने पार्टी की सदस्यता दिलाई वहीं रेली की पार्टी पदाधिकारियो सहित सेग्डों की संक्या में कॉंग्रेसी कारे करता पहुचे पार्टी जन्ता पार्टी ने प्रधान मंत्री नरेंद मोदी के ट्विट के साथ शनिवार को 2019 चुनाव के लिए अभियान शुरू किया इस बारे में बात करते हुए बीजेपी नेता सुप्रमर्णेम स्वामी ने कहा कि जो कहता है कि चौकिदार चोर है वे खुद जमानत पर बाहर है प्राइवेट सिटिजन के नाते मैंने केज डाली है और उनको रोज जड़प मिल रही है सु आए कोड ने कह दिया इतनी बड़ी चोरी हमने कभी देखा नहें ज़िए जब उन्होंने जम्याज को सरकार वापस ले लिया तब इन्होंने जाकर आई कोड में अपील किया तो आई कोड ने का कि इतना बड़ा चोरी हमने कभी देखा नी तो ये तो सिद हो गए हैं और सिरफ बाइदा मांगे अजन्मन मांगे इतनी देरी हो गई है ये तो निश्चित जिल जोने वाले लोग हैं अब प्रदान मंतरी के वारे एक भी केस नहीं है इनके राज में एक प्रदान मंतरी को तो कुछ जवाब देनी की जुरूती नहीं है सारा देश समझता है कि ये नेरू परिवार शुरू से जवला नेरू के टाइम से चोरी की है तमिलाडू के मुखे मंतरी एडपादी के पलानी स्वामी ने चेननाई में DMK के प्रमुक कप्तान विजयकांथ से मुलाकात की दौनों नेता लोगसभा चुनाव से पहले एक दूसरे से मिले थे जहां केप्टन विजय कांथ की डीमडीके और एई एडीमके के नेतरत वाले राश्टी जनतरांतिक गटबंदन एंडीय के बीज गटबंदन की घोशना दस मार्ज को की गई थी कॉंग्रेस के राश्टी अद्यक्ष राहूल गांदी ने शनिवार को देहरादून में जन सबा को संबोधित किया इस जन सबा को लेकर कॉंग्रेसियों में खासा उस्सा देखा गया जा कॉंग्रेसियों के उस्सा और रेली के माइनों को लेकर न्यूस इंडिया ने कॉंग् जो कॉंग्रेस पार्टी के उत्राखंड के वरिष्पताजी कारी सभी लोग मौझूद है और लगतार सभी मान रहें कि राहूल गांदी की ये रैली जो है एतिहासिक है कुछ वरिष्पताजी कारियों से हम बात करेंगे धीपोरा जी धीपोरा जी कितनी एतिहासिक है रैली को क्या दिया और कॉंग्रेस ने उत्राखंड को क्या दिया हम इस ब्रस्टाचारी सरकार को यहां खाड़ फेंकने के लिए आसा भी कठा हुए है और आप देखिएगा कि 23 मही को राहूल गांदी जी जब परदान मंत्री बनेंगे तो हमारा भी इस तकबाल होगा और इस द देखे राहूल जी आपके सामने है और ग्राउंड आपके सामने जिस तरह से जैम पैक ग्राउंड बाहर लोग हजारों की तादाद में खड़े वे हैं लाइन अप किया हुए क्योंकि सिकोर्टी परपस से बहुत लोग हजारों लोग बाहर भी खड़े वे तमाब लोग ल तरह से जो राफेल के पेपर गायब है और यह कहा गया तो राहूल गांधी कह रहे थे । चोगीदार ही चोर है यह साबित हो गया है कि चोगीदार ही चोर है अब जाही तो पर लोग समद्दोना का बीगल बच चुका है आने वाले समय में क्या कुछ कॉंगेस पार्टी अ पर बढ़ते जा रही है और यह कहाँ भी जा सकता है कि एक अच्छी खासी बील्ड कुछी शनों में यहां पर इक्षटा हो जाए कि तूर पर राहुल गांदी किस तरह से जंता को मोटिवेट करते हैं किस तरह से अपनी बात रख पाते हैं किस तरह से जंता के मन में पैड़ बना पाते हैं यह तो आने वाला वक्त बताएगा अपने के साथ में रोहित प्रिकरन सिंग नियूज इंडिया धेरा दूर राजिस्तार में आरवेदिक हेल्थ केर कंपनी डावर इंडिया लिमिटेट की और से चुनाव को लेकर जन जागरुकता अभियान चलाया जा रहा है जिसके तैद श्री खाटू श्याम जी के फालकुन मेले में आने वाले श्रदालों को ईवी एम और वीवी पेट के बारे में जागरुक किया जा रहा है जैसलमेर के मोहन गर्व कस्पे के सामुदाइक स्वास्थ केंडर का जिला कलेक्टर नमित मेता ने ओचक निरिक्षन किया निरिक्षन के दोरान मुख्यमंत्री निशुलक दवा वितरन केंद में मरीजों को निशुलक मिलने वाली दवाईयों के बारे में विस्तार से जानकारी दी गई इस दोरान सामुदाइक स्वास्त केंदर अधिकारी डॉक्टर के आर पवार ने जिला कलेक्टर को जानकारी उपलप्त करवाई जिला कलेक्टर ने चिकित साले में सफाई विवस्ता में सुधार लाने के लिए चिकित साधिकारियों को निर्देश दिया और वही अस्पताल के वार्डों का निरिक्षन कर आविशक सुधार के निर्देश जारी किये राजिस्तान के सुमिरपूर में पुलिस ने बजरी माफियों के खिलाफ कारवाई को अंजाम दिया जहाँ पुलिस ने एक डंपर और टैक्टर चालक को जब किया और इसके साथ ही पुलिस ने डंपर मालिक और चालक के खिलाफ मामला दर्श कर लिया है आपको बता दे कि पुलिस को सूचना मिली थी कि जवाई नदी में काफी दिनों से आवैद बजरी खनन हो रहा है राजिस्तान के जोदपुर में एक तेज रफ्ता डंपर ने युवक को टकर मार दी हाथसे में युवक की मौके पर ही मौत हो गई जहां घटना बरा नोड़ा थाने के सलवास गाउं की है वही घटना के बाद ग्रामीरों ने प्रदशन किया और फिलाल पुलिस ने मामरा दर्ज कर जाश शुरू कर दी है राजिस्तान में लोगसभा की सभी 25 सीटे जीतने के लिए कॉंग्रेस हर संबब प्रयास में जुटी है जहां प्रदेश प्रचार अभियान भी तेज कर दिया गया है जिस तरह पिछले विदान सभा चुनाव में प्रदेश में प्रचार कर काफी मेहनत कर 100 सीटों पर कबजा किया था और अब लोगसभा की सभी 25 सीटे जीतने के लिए प्रयास कर रही है 2014 में लोगसभा चुनाव सबक लिए हुए कॉंग्रेस इस बार छोटे से छोटे इस्तर पर जन सभाएं पर चुनाव प्रचार करेगी कॉंग्रेस इस बार सभी 400 ब्लॉक में जन सभाएं करेगी और साथ ही बड़े इस्तर से 50 जन सभाएं आयोजित करेगी इसके अलावा कॉंग्रेस अद्यक्ष राहूल गांधी और महासचिव प्रेंका गांधी की बड़े इस्तर की सबाओं का भी आयोजन किया जाएगा महीं वर्तमान में कॉंग्रेस पार्टी ने बड़े इस्तर की जन सबाओं आयोजित करना शुरू कर दिया है हमारे अकिल भारतिये महामंत्री अभिनाश पांड़ी जी हमारे मुख्य मंत्री अशोग जी हमारे अध्यक्ष सजिन पाइलेट जी तीनों मिलकर चुनावी सबाओं कर रहे हैं और अभी तक उन्होंने आठ सबाओं कर चुके हूँ और इसी प्रकार से पूरे प्रदेश के अंदर लोग सबावाइस एक एक लोग सबाओं के अंदर दो-दो सबाओं करने का कारिकरम उन्होंने बनाया है लगवग पचास सभाएं इस प्रकार से इन लोगों का कारिकरम है कि ये पचास सभाएं जो ही हमारे बड़े नेता लखनाओं में आरेलडी नेता जयन चौधरी बसपा सुप्रीमो मायवती से उनके नौ माल एवेन्यू आवास पर मिले इस दोरान दोनों नेताओं में पच्चिम यूपी की कई सीटों पर इस्थानी समीकरण को लेकर जरजा की दरशल मायवती रविवार को बसपा उमिद्वारों की लिस्ट जारी करेंगी लेकिन लिस्ट जारी करने से पहले माया वती उम्मी द्वारू के पक्ष में इस्तानी सम्मी करन सुनिश्चित करेंगी आपको बता दे कि सपा और बसपा और आरेलडी में गट बंदन होने के बाद दोनों नेताओं की यह पहली बैठक थी हम लोग ताल मिल बना चुके हैं जो जमीनी है हमारे कारेकरता एक दूसरे के साथ मिल कर काम कर रहे हैं और मुझे पूरा विश्वास है कि 80 के 80 सीटों पर कारेकरता मिल के चलेंगा अच्छा यह जोगों में ये भी डिसक्स हुआ किस तरह से फरदर रहली के प्लान होगे क्या होगे कर कॉन। मैं फिर बताता हूँ आगामी चुनावों पर देश के जोलंद मुल्दों पर हमने चर्चा की है उसका एक पहलू कारिक्रम होता है इसका एक पहलू चुनावी तैयारिया होता है आज अब मैं दिल्ली इर्वाना हो रहा हूँ नकली दवाओं को लेकर आश्रदी नियंतरक विभाग ने एक बड़ी कारवाई को अंजाम दिया है जिसमें नकली मैनेक्स्ट्रा वैक्सिन की कैप पकड़ी है विभाग की टीम ने जोतपूर और जैपूर में की गई कारवाई को अंजाम दिया है जिसमें मौके से 19 नकली व देश में इन पर रोक लगा दी है वैक्सीन की कीमत करीब 4950 पताई जा रही है जेसल मेर में चिकित्सा अधिकारियों ने मोहन गल कस्पे के सामुदाइक स्वास्त केंदर का निरिक्षन किया और चिकित्सा कर्मियों को आविशक दिशा निर्टेश दिये इस दोरान स्वास्त अधिकारी ने मुख्यमंत्री निशुल्क दवा वित्रन केंद्र का निरिक्षण कर मरीजों को निशुल्क दी जाने वाली दवाईयों की जानकारी भी लिए राजिस्तान के भरतपुर में दो दीवसिये विराठ कुष्टी दंगल का आयूजन किया गया जिसमें अलग अलग राज्यों के पहलवानों ने हिस्सा लिया वहीं आपको बता दें कि कुष्टी दंगल में 128 पहलवान जोर आजमाईश कर रही थे इस दोरान कुष्टी के दं मांचक मुकाबला भी देखने को मिला। परगतगारी सुधीर परताप सिंग वा प्रमुक समाज से भी अनुरागर मुझूद थे। 128 पहलवानों ने इसमें भाग लिया है। राहुल गांदी ने शनिवार को उत्राखन में चुनावी शंकनात के साथ भूवन चंद्र खंडूरी के बेटे को कॉंग्रेस में शामिल कराकर जो मास्टर लगाने का काम किया है। कॉंग्रेस में शामिल हुए मनिश कंडूरी ने अपने एक मिनट के भाशन में यह दर्शा दिया कि इस चुनाव में कॉंग्रेस के लिए मनिश का आना बीजेपे के लिए चुनावी सर्दत बनने वाला है। बहराल उत्राखन की परिवर्तन रेली में राहुल का यह मास्टर स्ट्रॉक चुनाव में कितना कारगार साबित होता है यह आगामी लोगसवा चुनाव में साबित होगा। कि यह आने मानना है कि आपके निर्दित्व के कॉंग्रेस पार्टी इस देश को इस प्रांक्ट को और पूरे पजब कंत्र को सचत करेंगे। कि यह पर आने से पहले रहे हैंने अपने तीन क्या आपका आश्राज में और रने कहा हैं उनने कि क्या को हो सच्चाई की बाद पचल सकते रूंप उन्हों उनने पूछा वी। कि कया को कि फ़िए खलती की। उन्होंने सच्चाई बोली उन्होंने कहा देखिये हिंदुस्तान की रक्षा का ममला है उत्राखंड हर अपने बेख राजिस्तान पुलिस महाने देशक कपिल गर्ग सालासर धाम पहुंचे जहां डीजीपी का हन्मान सेवा समीते के अध्यक्ष यशोदा नंदन ने स्वाग चुनाव को लेकर पुलिस प्रशाशन को अलर्ट रहने के निदेश दिये ताकि चुनाव में किसी भी प्रकार की अवांचनी गटना गटना हो और चुनाव शांती पूर्ट तरीके से संपन हो खबर राजिस्तान के करॉली से जहां टोडा भीमें लोगों ने सतरक्ता दिखाते हुए दो इसमैक तसकरों को गिरफतार किया साथी तसकरों से नशे की पुडिया के साथी मुबाइल नमबरों की भी परची बरामत की सुचना के बाद मौकी पर पहुची पुलिस ने दोनों इसमैक तसकरों को गिरफतार किया और फिलाल तसकरों से पूस्ता जारी है राजिस्तान के बीलवारा में पुलिस ने लूट की वारदात का 24 घंटे के अंदर खुलासा कर दिया आपको बता दे कि आरोपी ने दिन दाड़ एक महिला के साथ हतियार के दम पर लूट की थी जब फिलाल पुलिस ने यूवक के खिलाफ मामला दर्ज कर लिया है पावडी से गाउं के अंदर खेत में महिला काम करते वगत उसके साथ माग्यात व्यक्ति दुआरा उसके चाको से उसके वार किया जल महल के सामने राजिस्तान होट पर चल रहे रसोई 2019 स्वाद राजिस्तान का उत्सव में जैपू राइट्स को लुभाने के लिए कई आयोजन किये जाए जा रहे हैं यहां चल रही कूकरी वरक्शाप में व्यंजन बनाने के शौकिन महिलाओं को होली के अफसर पर बनाये जाने वाले खादे परदातों को बनाने की विधियां बताई जा रही है देखिए एक खास रिपोर्ट गसोई उत्सव में मसालों की महें लोग ले रहे व्यंजनों का जाएका जल महिल के सामने राजस्थान हाट पर चल रहे रसोई 2019 स्वाद राजस्थान का उत्सव में जैपुराइट्स को लुभाने के लिए कई आयोजन किये जा रही हैं यहाँ चल रही कुक्री वर्कशॉप में व्यंजन बनाने की शौकीन महिलाओं को होली के अवसर पर बनाये जाने वाले खाद्य पदार्थों को बनाने की विधियां बताई जा रही हैं रसोई उत्सव में आकर शहर के लोग अपनी पसंद के अनुरूप मसालों की खरीदारी कर रहे हैं तो अपने स्वाद और जायके के अनुरूप व्यंजनों का लुद्व उठा रहे हैं अनुठे मिठाई मसालों की खरीदारी के साथ ही जैपुराइट्स सेफ समीर गुपता के टॉक्सो और यहाँ पर आयोजित व्यंजन प्रतियुगताओं में हिस्सा ले रहे हैं समीर गुपतार रसोई उत्सब में उत्सब में आने वालों को कुकरी के टिप्स दे रहे हैं। वे यहां महलाओं और युवाओं अफसर विशेश पर बनाये जाने वाले व्यंजनों को बनाना सिखा रहे हैं। मिर्ची बनाते थे, काली मिर्च और आटे को भून करके और उसमें सब तरह के ड्राइफ रूट वगरा डाल करके और उसको वो सुबह के समय जिन दोनों ये होली का पर्व रहता है या बासोड़े का पर्व आता है तब तक खाते थे और उससे उनकी शरीर को उरजा मिलती रह आते थे और वो जो बेसन है इस समय में चुकि गर्मी का आगमन होने लगता है शरीर की हमारी जो प्यास है जो पानी की तरफ्ती है वो बराबर बनी रहे इसलिए इस बेसन की इसका प्रयोग करा गया आज का लोग इसको नहीं सोचते बजार से खुब सारी चीजें ले आते बनाते हैं और खा लेते हैं पर मैं तो फिर रेकमेंड करूँगा कि बेसन की चीजें बनाएं बेसन की मुठिया की चीजें बनाएं काकरी मिर्ची बनाएं गुजिया जरूर बनाएं पर नारियल का प्रयोग करें जिससे कि नारियल आपके जो शरीर के अंदर आपके जो फ उत्सब में आने वाली महलाओं को अलग-अलग तरह की रेस्पी भी जानने को मिल रही हैं। वियंजन प्रतियोगताओं में वरिष्ट महलाओं की खिचडी और वेराइटीज और खीर प्रतियोगता आयोजित की गई। रसोई उत्सब में महलाओं को मक्की की जाजरिया, खेलरी की सबजी, पुरानी चीजों को फ्यूजन के साथ बनाने गुजिया का बिना तले समोसा और तुरंत बनाने वाला प्याज सहित बदलते मौसम के अनुरूप खाद पदार्थों को बनाना सिखाया जा रहा है। मैं बटा हुआ है, जैसा कि आपने फरमाया मेवात भी है, मारवाड भी है और बहुत सारे हमारे उद्यापूर की जगे भी है, जैसल मेर बिकानेरे, सब जगे के अलग हानपान है और वास्तव में चीज़ने लुप्त होती चली जा रही हैं, तो अगर हम उन सारे टेडिश सभी घरों के अंदर बनती थी और उसके अंदर बहुत सारे नारियल का प्रयोग होता था, मावे का कम प्रयोग होता था, आजकल सभी लोग बजार के मावे पर डेपेंड करते हैं और आपन देख रहे हैं कितना मिलावट चीज़ों के अंदर आ गई है, वो सब चीज़ें प्रयास है और मेरा संदेश है लोगों के लिए कि वो चीज़ें वापस बनाएं कम हैनत लगेगी लेकिन आप स्वस्त रहेंगे अपने परिवार को स्वस्त रखेंगे और खुद भी स्वस्त मौसम बदल रहा है सरदियां जा रही है और गर्मी ने आहट देनी शुरू कर दे है हमारा खानपान भी मौसम के अनुसार बदल रहा है इस लिहाज से रसोई उत्सब में आईजित वर्क शौप में व्यंजन बनाने के लिए महलाओ की रुची इस बात का संकेत है कि अपने र तमाब खबरों की अपडेट्स के लिए देखते रहिए यूस इंडिया